Hello friend, this is Alpana Singh and welcome to learn with Alpana. तो चलिए फ्रेंड देखिए, जैसे कि हमने आप सभी लोगों को पहले ही बता दिया है कि हम लोग सी टेट की तैयारी कर रहे हैं जो सात जुलाई 2024 को एग्जाम होने वाला है उसके लिए, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें हमारा पार्ट यानी कि अध्याय वन, अध्याय टू का पार्ट वन कंप्लीट हो चुका था, ठीक है। अध्याय टू है हमारा मानव विकास, सॉरी मानव का विकास प्रारंभिक समाज से नगर तक, ठीक है। तो पार्ट वन देखिए हमने पढ़ लिया था, आज हम लोग पार्ट टू के बारे में डिस्कस करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो जो लोग अभी तक चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किए हैं वे लोग कर लीजिए। चैनल है हमारा Learn with Alpana, और अपने सभी दोस्तों को भी फ्रेंड्स अपने व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टा, टेलीग्राम के जरिए शेयर करिए ताकि सभी लोगों को एनसीईआरटी से जुड़े जितने भी most important line to line हमने फैक्ट लिया है आप सभी लोगों को उससे हेल्प मिल सके, ठीक है। तो इसलिए आप सभी लोग शेयर करते रहिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी कोई भी वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन हो वो सबसे पहले आप सभी लोगों के पास पहुँच सके। ओके, तो चलिए देखिए हमने यानी कि इधर लोथल वगैरह तक सब पढ़ लिया था हमने, ठीक है। आज हम लोग नगरीय विशेषता के बारे में पढ़ेंगे इसमें। तो देखिए हमने पॉइंट टू पॉइंट लिया है, केवल फैक्ट चीज़ें जो भी आपके एनसीईआरटी से लिया गया है। हमने आप सभी लोगों को पहले ही बताया कि आप लोग एनसीईआरटी के बुक सिक्स सेवन एट की अलग-अलग पढ़ते हैं और इन तीनों बुकों का निचोड़ एक ही यानी कि एक ही बुक से हम आप लोगों को कंप्लीट कराएंगे, ठीक है। तो हम आप लोगों को चैप्टर वाइज करा रहे हैं। फर्स्ट चैप्टर था आपका इतिहास कैसे जाना जाता है, इसके बारे में हमने करा दिया था, ठीक है। जितने भी फैक्ट्स हैं, जितने भी आपके थ्योरी थे हमने आपको समझा दिया था और उससे रिलेटेड जितने भी आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर में क्वेश्चंस आए थे उसके बारे में भी डिस्कस किया। तो आज भी हम आप लोगों के साथ देखिए पार्ट वन में जो आपका अध्याय था उसको कंप्लीट किए थे, ठीक है। पार्ट टू में थोड़ा सा बाकी रह गया था थ्योरी, इसके बाद जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आपके क्वेश्चंस आए गए हैं, ठीक है, उसके बारे में हम आज की इसी क्लास में डिस्कस करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए सबसे पहले देखिए हम लोग नगरीय विशेषता के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। यानी कि देखिए यहाँ पर जो नगरीय विशेषता है, ठीक है, इसका पहला पॉइंट है कि हड़प्पा जो था, ठीक है, वो एक नगरीय संस्कृति थी। इस संस्कृति की महत्वपूर्ण विशेषता इसकी नगर नियोजन प्रणाली है, ठीक है। यानी कि जो हड़प्पा एक जो नगरीय संस्कृति है और जो इस संस्कृति की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है वो नगर नियोजन प्रणाली है, ठीक है। और इस सभ्यता के सॉरी इस सभ्यता के नगर विश्व के प्राचीनतम सुनियोजित नगर हैं। यानी कि जो इस सभ्यता के नगर हैं, ठीक है, यानी कि हड़प्पा संस्कृति सभ्यता के जो भी नगर हैं वो आपके प्राचीनतम सुनियोजित नगर है, यानी कि प्राचीन समय से ही चले आ रहे हैं, ठीक है। सेकेंड पॉइंट है आपका कि सामान्यतः इस सभ्यता के नगरों में से कई को दो या उससे ज़्यादा हिस्सों में विभाजित किया गया, यानी कि जो ये सभ्यता है, ठीक है, इनके जो नगर हैं इनमें से कई को दो या फिर उससे ज़्यादा यानी कि अधिक हिस्सों में भी विभाजित किया गया है, ठीक है।
देखिए, अब इसी में आगे है कि ऊँचे टीलों पर स्थित प्राचीन, ठीक है, प्राचीन युक्त बस्ती को पुरातत्वविदों ने नगर दुर्ग और इसके पश्चिमी ओर के आदिवासी क्षेत्र को निचले नगर की संज्ञा दी है, ठीक है। यानी कि देखिए, जो ऊँचे टीलों पर स्थित प्राचीन युक्त, प्राचीन युक्त जो बस्तियाँ हैं उसको पुरातत्वविदों ने उसको नगर दुर्ग कहा है, ठीक है। और इसके जो पश्चिमी ओर जो भी आपके आवासीय क्षेत्र हैं उसको न, निचले नगर की संज्ञा दी गई है, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट है आपका कि हड़प्पा संस्कृति की जल निकास प्रणाली अद्वितीय थी। नालियां ईंटों या पत्थरों से ढकी होती थी। इनके निर्माण में मुख्यतः ईंटों और मोर्टार का प्रयोग किया जाता था। घरों से जल निकासी मोरियों द्वारा होती थी जो मुख्य नालियों में गिरती थी, ठीक है, जिनमें मेन हॉल बने थे। चलिए अगले पॉइंट देखेंगे क्या है हमारा। देखिए अगला पॉइंट है इसमें आपके नगरीय विशेषता में, ठीक है, कि भवन निर्माण में ऊँची कच्ची तथा पक्की दोनों तरह की ईंटों का प्रयोग होता था, ओके। यानी कि दुर्ग में शासक वर्ग के लोग रहते थे तथा निचले नगर में सामान्य लोग रहते थे, ठीक है। यानी कि देखिए जो दुर्ग होता था, यानी कि ऊँचे टीलों पर जो भी दुर्ग होते थे उसमें शासक वर्ग लोग, यानी कि शासक वर्ग के लोग रहते थे, यानी कि जो राजा वगैरह होते थे, ठीक है, वो लोग ऊँची इमारतों पर, यानी कि जो ऊँचे स्थानों पर जो भी उनका घर मकान आप लोग इसे अपनी भाषा में समझ सकते हैं, वहाँ पर जो भी शासक करता था, ठीक है, यानी कि जो राजा होता था वो रहता था। और निचले नगर में जो नीचे की नगर में जो यानी कि जो लोग स्थायी रूप से रहते थे, ठीक है, वो सामान्य लोग रहते थे, ओके। अगला पॉइंट है कि इन नगरों के घर आमतौर पर एक या दो मंजिले होते थे और कुछ घरों में कुएँ भी होते थे। यानी कि पहले के घर आप जब राजा महाराजाओं के देखेंगे तो उनके घर के अंदर कुएँ भी होते थे, ठीक है, और इन लोगों के घर दो मंजिले होते थे ज़्यादातर, ठीक है। अगला पॉइंट है आपका कि कई नगरों में ढके हुए नाले होने के कारण जगह जगह मेन हॉल बनाए गए थे, ठीक है, यानी कि कई नगर में ढके हुए नाले थे, ठीक है, और इसी के लिए वहाँ पर मेन हॉल एक बनाया गया था, ठीक है। आगे है कि घर, नाले और सड़कों का निर्माण योजनाबद्ध तरीके से एक साथ ही किया जाता था, ठीक है, यानी कि घर हो गया, सड़क हो गया, ठीक है, इन सभी का जो निर्माण होता था एक योजनाबद्ध तरीके से एक साथ किया जाता था। अगला पॉइंट है कि सड़कें कच्ची थीं और प्रायः एक दूसरे को समकोण पर काटती थी तथा नगर को आयताकार खंडों में विभक्त करती थी। यानी कि जो आपकी नगरीय सभ्यता यानी कि हड़प्पा सभ्यता में जो भी आपकी सड़क थी, ठीक है, उस टाइम वो कच्ची सड़कें थी, ठीक है, और वो एक दूसरे को एक समकोण पर भी यानी कि नब्बे डिग्री पर काटती थी, समकोण पर काटती थी, ठीक है, तथा नगर को आयताकार खंडों में विभक्त किया गया था, यानी कि जो भी नगर थे उसको आयताकार खंडों में विभक्त किया गया था। अगला पॉइंट है आपका कि हड़प्पा कालीन नगर की प्रमुख सड़क को प्रथम सड़क कहा गया है, यानी कि जो भी हड़प्पा कालीन नगर की जो प्रमुख सड़कें थी उसको प्रथम सड़क कहा गया है। आमतौर पर नगरों में प्रवेश पूर्वी सड़क से होता था और जहां सॉरी, जहाँ यह प्रथम सड़क से मिलती थी। यानी कि देखिए जो हड़प्पा नगर की जो सड़कें थी, ठीक है, वो आमतौर पर नगरों में प्रवेश जो होता था वो पूर्वी सड़क की ओर से होता था, ठीक है, जहाँ पर ये यानी कि जो प्रथम सड़क होता था वहाँ से जाकर के ये मिल जाती थी। ओके, देखिए अगला पॉइंट है आपका कि घरों के दरवाजे मुख्य सड़क की ओर न खुलकर पिछवाड़े की तरफ खुलते थे। बिल्कुल सही बात है। देखिए जो हड़प्पा सभ्यता में जो घर के दरवाजे थे, ठीक है, वो यानी कि मुख्य सड़क की ओर न खुल करके जो घर का पीछे का रास्ता होता था उधर की तरफ घर का दरवाज़ा उनका खोला जाता था, ठीक है। अगला पॉइंट है इसमें कि कालीबंगा के कुछ मकानों के फर्श में ईंटों का प्रयोग किया गया था, ठीक है, यानी कि जो कालीबंगा के कुछ मकान थे जिसमें कि जो उनका फर्श बना था उसमें ईंटों का प्रयोग किया गया था। देखिए इन सभी से काफ़ी आपके MCQ type questions previous year previous year questions paper में पूछे गए हैं, अभी हम आप लोगों को कराएँगे, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग हड़प्पा सभ्यता के फ्रेंड्स सामाजिक स्थिति के बारे में बात करेंगे, ठीक है, यानी कि इनकी सामाजिक स्थिति कैसी थी। इसमें सबसे पहले देखिए पॉइंट है आपका कि सैंधव समाज मातृ प्रधान था। बिल्कुल सही बात है। देखिए जो सैंधव समाज था वो मातृ प्रधान समाज था, यानी कि मातृसत्तात्मक परिवार था। नगरों के अवशेषों से पता चलता है कि शहरों के लोग विलासितापूर्ण जीवन व्यतीत करते थे तथा भिन्न भिन्न वर्गों का अस्तित्व था, ठीक है। यानी कि देखिए जो सैंधव समाज था फ्रेंड्स, ये आपका मातृ प्रधान था और जो भी नगर के अवशेष हैं, ठीक है, उनसे पता चलता है कि जो शहर के लोग थे वो विलासितापूर्ण जीवन व्यतीत करते थे और भिन्न भिन्न वर्गों का अस्तित्व भी था वहाँ पर, ठीक है। अगला पॉइंट है आपका कि समाज में व्यापारी वर्ग सबसे प्रभावशाली था। बिल्कुल सही बात है। देखिए जो सैंधव समाज है, ठीक है, उसमें जो भी व्यापारी वर्ग के लोग होते थे वो सबसे प्रभावशाली थे उस टाइम, ठीक है। अब आगे हम लोग कृषक के बारे में पढ़ेंगे। देखिए कृषक के बारे में क्या क्या हम लोगों को थोड़ा सा नॉलेज है इतिहास में क्या क्या है, ठीक है। यानी कि शिल्पकार, मजदूर, सामान्य लोग थे तथा चिकित्सक, पुरोहित, अधिकारी, शिक्षित वर्ग थे, ठीक है। और इसी में देखिए अगला पॉइंट है कि शाकाहार तथा मांसाहार दोनों का प्रचलन था सैंधव समाज में, ठीक है, यानी कि जो भी हड़प्पा के कृषक लोग थे उनके बारे में यहाँ पर दिया गया है। गेहूं, जौ, खरबूजा, तरबूज, नारियल, नींबू, अनार, भेड़, बकरी, सुअर, मुर्गी, बत्तख आदि का उल्लेख यहाँ पर मिलता है, ठीक है। यानी कि ये जो कृषक हैं इन सभी लोगों का इनमें उल्लेख मिलता है, ठीक है। आगे है देखिए कि योद्धा वर्ग के अस्तित्व का साक्ष्य नहीं मिला है, यानी कि जो योद्धा वर्ग के अस्तित्व है उनका साक्ष्य हड़प्पा में नहीं मिला है, ठीक है। दस्तकारों में कुम्हारों को समाज में विशेष स्थान प्राप्त था, यानी कि जो दस्तकार होते थे, ठीक है, इसमें से जो कुम्हार होते थे इन समाजों में इनको विशेष स्थान प्राप्त होता था, यानी कि जो दस्तकारी का काम करते थे। अगला पॉइंट है काजल, पाउडर, लिपस्टिक, दर्पण आदि साक्ष्यों से इनकी सौंदर्य प्रियता की जानकारी मिलती है। मनोरंजन के लिए नृत्य, संगीत, पासा शिकार, मछली पकड़ना आदि से ये लोग परिचित थे, ठीक है।
देखिए एक थोड़ा सा आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने इसको रेड से टाइप किया है, ठीक है। फेयंस, देखिए फेयंस क्या होता है, ठीक है। देखिए पत्थर और शंख प्राकृतिक तौर पर पाए जाते हैं, लेकिन फेयंस को कृत्रिम रूप से तैयार किया जाता है, ठीक है। बालू या स्फटिक पत्थरों के चूर्ण को गोंद में मिलाकर उनसे वस्तुएँ बनाई जाती थी। उसके बाद उन वस्तुओं पर एक चिकनी परत चढ़ाई जाती थी, जिससे कान के बाले और छोटे बर्तन बनाए जाते थे, ठीक है। ये आपका फेंस का मतलब होता है, यानी कि जो फेंस होते हैं फ्रेंड्स, ये पत्थर और शंख यानी कि जो प्राकृतिक तौर पर पाए जाते हैं, लेकिन जो फेंस होता है देखिए ये आपका कृत्रिम रूप से तैयार किया जाता है। फेंस कैसे तैयार किया जाता है, यानी कि जो बालुक होता है या फिर इसे हम लोग स्फटिक बोलते हैं, ठीक है। स्फटिक के पत्थरों के जो चूर्ण होते थे उसको गोद में मिला करके उनसे वस्तुएँ बनाई जाती थी और उसके बाद उन वस्तुओं पर एक चिकनी परत चढ़ाई जाती थी, जिससे कान के बाले और छोटे बर्तन बनाए जाते थे, ठीक है। तो इसी को हम लोग फेंस भी बोलते हैं, ओके। अब आगे हम लोग पढ़ेंगे आर्थिक स्थिति के बारे में, ठीक है। वन मिनट, चलिए देखिए आर्थिक स्थिति में क्या है। देखिए जो हड़प्पा कालीन अर्थव्यवस्था था फ्रेंड्स, ये आपका सिंचित कृषि, अधिसेत पशुपालन, विभिन्न दस्तकारियों में दक्षता और आंतरिक और सॉरी और आंतरिक और बाह्य व्यापार पर आधारित थी। यानी कि जो उनकी आर्थिक स्थिति थी, ठीक है, हड़प्पा कालीन में, ठीक है, यानी कि हड़प्पा काल में ये उनकी अर्थव्यवस्था सिंचित जो भी कृषि होते थे, ठीक है, यानी कि कृषि अधिसेत जो होता था, पशुपालन करके विभिन्न दस्तकारियों में दक्षता और आंतरिक और बाह्य व्यापार पर ये आधारित थी इनकी आर्थिक स्थितियाँ, ठीक है। अब देखिए हड़प्पा सभ्यता के लोग यानी कि कृषि क्या था, यानी कि संधव समाज के लोगों से, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो संधव लोग होते थे फ्रेंड्स, उनका मुख्य पेशा जो होता है वो कृषि था, ठीक है, यानी कि संधव लोगों का जो मुख्य पेशा था वो कृषि था। और उसमें देखिए गेहूँ और जौ मुख्य फसलें तथा मटर, सरसों, तिल आदि अन्य फसलें थी। चावल के अवशेष लोथल एवं रंगपुर से मिले हैं। कालीबंगा से जुते हुए खेत का साक्ष्य एवं बनवाली से मिट्टी के हल जैसा खिलौने प्राप्त हुआ है, ठीक है। कपास की खेती सॉरी कपास की खेती जो है उसका सर्वप्रथम यहीं से शुरू की की गई है, ठीक है। नहरों व उर्वरकों के साक्ष्य नहीं मिले थे यहाँ पर। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जब हम लोग कृषि की बात करते हैं तो देखिए जो संधव लोगों का मुख्य पेशा था वो केवल कृषि था, ठीक है। और कृषि में देखिए गेहूं, जौ, ये दोनों तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसी के साथ देखिए मटर, सरसों, तिल, इन सभी का भी यानी कि साक्ष्य पाया गया था, ठीक है, यानी कि फसलें थी उस टाइम संधव समाज के लोगों के समय में, ठीक है। देखिए जो चावल के अवशेष थे फ्रेंड्स, वो आपके लोथल एवं रंगपुर से मिले हैं, ठीक है। और जो कालीबंगा से हैं वो आपके जुते हुए खेत का साक्ष्य और बनवाली से मिट्टी के हल जैसा खिलौने प्राप्त हुआ है, ठीक है। और देखिए जो कपास की खेती है वो भी सर्वप्रथम यहीं से ही शुरू हुई है, ठीक है।
कालीबंगा, ठीक है। आगे देखिए, अभी तक देखिए फ्रेंड्स जो नहरों और उर्वरकों के साक्ष्य थे वो अभी तक नहीं मिले थे, ठीक है। अब आगे हम लोग पशुपालन पढ़ेंगे, ठीक है। पशुपालन में यानी कि किसका किसका पालन लोग करते थे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर बैल, भैंस, गाय, भेड़, बकरी, कुत्ते आदि जानवर पाले जाते थे, ठीक है। लोथल एवं रंगपुर से घोड़े की मृमूर्तियाँ, ठीक है, मृमूर्तियाँ तथा सुरकोटदा से घोड़े के अस्थि पंजर प्राप्त हुए हैं। देखिए जो लोथल एवं रंगपुर है फ्रेंड्स, ठीक है, यहाँ पर से आपके घोड़े के जो मृग मूर्तियाँ होती थी, ठीक है, इसको, इसके साक्ष्य मिले हैं और सुरकोटदा से घोड़े के अस्थि पंजर, ठीक है, यानी कि जो उनका अस्थि पंजर होता है उससे प्राप्त हुए हैं, ठीक है। अब देखिए हड़प्पा लोग किस उद्योग का उपयोग करते थे, यानी कि कौन-कौन से उद्योग वो लोग कर, चलाते थे या करते थे, ठीक है, उनका उद्योग क्या था। तो देखिए फ्रेंड्स जो हड़प्पा लोग थे वो तांबे में टीन मिलाकर कांसा बनाना जानते थे, ठीक है, और धातुओं से लघु मूर्तियां बनाने के लिए मोम सांचा विधि प्रचलित थी, ठीक है। इस सभ्यता के लोगों का प्रमुख उद्योग सूती वस्त्र निर्माण था, यानी कि मूर्ति निर्माण, ठीक है, आभूषण एवं मनके बनाने के साक्ष्य भी मिलते हैं, ठीक है, हड़प्पा के लोगों से, ओके। आगे है कि बर्तन निर्माण भी अत्यंत महत्वपूर्ण व्यवसाय था। हड़प्पाई लोगों के सॉरी हड़प्पाई लोगों को लोहे का ज्ञान नहीं था, यानी कि हड़प्पाई लोगों को तांबे में टीन मिला करके कांसा बनाना ये जानते थे, लेकिन लोहे का ज्ञान इनको नहीं था, ठीक है। चलिए आगे हम लोग पढ़ेंगे कला और शिल्प के बारे में, ठीक है। तो देखिए कला और शिल्प के बारे में क्या है, जो संधव समाज यानी कि जो संधवकालीन है, ठीक है, ये सबसे पहले देखिए प्रसिद्ध कलाकृतियां इनकी हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो से प्राप्त कांसे की गाड़ियां, मोहनजोदड़ो से प्राप्त दाढ़ी वाले सिर की पत्थर की मूर्तियां, स्वास्तिक चिन्ह, मोहनजोदड़ो से प्राप्त हाथी दांत पर मानव चित्र, ठीक है, ये सब प्राप्त हुए थे। आगे है कि हड़प्पा सभ्यता से पकी मिट्टी की मृण मूर्तियां यानी कि टेराकोटा जिसे बोला जाता है हिंदी में, ठीक है, ये मिला था। और बर्तनों पर वनस्पति का चित्रांकन पशुओं की अपेक्षा ज़्यादा है। मिट्टी के बर्तनों में एक रूपता है और उन पर लाल पट्टी के साथ साथ काले रंग की चित्रकारी मिलती है, ठीक है। यानी कि देखिए अभी हमने क्या पढ़ा था, कला और शिल्प, यानी कि देखिए जो संदर्भ समाज में हड़प्पा के लोगों इनसे यानी कि क्या क्या से कला और शिल्प मिले थे। तो सबसे पहले हमने आपको बताया कि जो देखिए हड़प्पा या मोहनजोदड़ो है, ठीक है, इनसे प्राप्त का, कांसे की गाड़ियाँ, ठीक है, और मोहनजोदड़ो से प्राप्त जो भी दाढ़ी वाले सिर की जो पत्थर की मूर्ति होती थी, ठीक है, ये मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है, स्वास्तिक चिन्ह, ठीक है, ये भी, और मोहनजोदड़ो से ही प्राप्त हुआ है हाथी के दांत पर मानव का चित्र, ठीक है।
और देखिए हड़प्पा सभ्यता से जो पकी हुई मिट्टी की मृण मूर्तियाँ यानी कि टेराकोटा हैं वो मिली हैं, ठीक है। और वनस सॉरी बर्तनों पर वनस्पति का चित्रांकन पशुओं की अपेक्षा ज़्यादा है, ठीक है। और मिट्टी के बर्तनों में एक रूपता है और उन पर लाल पट्टी के साथ साथ काले रंग की चित्रकारी मिलती है, ठीक है। ये सब आपके हड़प्पा से प्राप्त हुआ है, ओके। चलिए आगे हम लोग देखेंगे व्यापार। देखिए सिंधु समाज में व्यापार कैसा था इसके बारे में थोड़ा सा नॉलेज हम लोग लेंगे इतिहास से रिलेटेड, ठीक है। देखिए जो सिंधु सभ्यता काल है फ्रेंड्स, इसमें व्यापार वस्तु विनिमय प्रणाली पर आधारित था, यानी कि जो सिंधु सभ्यता काल है इसमें जो व्यापार होता था वो आपका वस्तु विनिमय प्रणाली पर आधारित था, ठीक है। लोगों के जीवन में व्यापार का बड़ा महत्व था। देखिए इसकी पुष्टि हड़प्पा, मोहनजोदड़ो तथा लोथल में अनाज के बड़े बड़े कोठारों तथा ढेर सारे सीलों यानी कि मृण मुद्राओं, ठीक है, मृण मुद्राओं और मानकीकृत मापतौलों से सिद्ध होती है, ओके। आगे है कि मेसोपोटामियाई वर्णित शहर यानी कि मेलुहा, ठीक है, जो भी मेसोपोटी सॉरी मेसोपोटामियाई, ठीक है, वर्णित शहर है मेला सॉरी मेलुहा, सिंधु क्षेत्र का प्राचीन नाम है ये, ओके। प्राचीन लेखों से ज्ञात होता है कि उन नगरों के व्यापारी मेलुहा के व्यापारियों से वस्तु विनिमय करते थे, ठीक है। चलिए आगे अब हम लोग व्यापारिक संबंध के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखिए जो व्यापारिक संबंध है फ्रेंड्स, ये भी आपका पॉइंट वाइज दिया गया है। तो सबसे पहला पॉइंट इसमें दिया गया है व्यापारिक संबंध में कि विदेशी व्यापार अफगानिस्तान, ईरान एवं मध्य एशिया के साथ था। देसी व्यापार के परिवहन के साधन बैलगाड़ी तथा विदेशी व्यापार मुख्यतः नौ परिवहन द्वारा होता था, यानी कि जो भी आपके देसी व्यापार होते थे, ठीक है, इनके परिवहन का जो साधन था वो बैलगाड़ी था। और जो विदेशी व्यापार होते थे यानी कि विदेशों में जो भी हमारे व्यापार होते थे अफगानिस्तान, ईरान, मध्य एशिया में, ठीक है, ये सब आपके नौ नौ यानी कि नाव से करते थे, ठीक है, नाव परिवहन द्वारा करते थे। अगला पॉइंट है इसमें कि गुजरात से चावल, लोथल व सुरकोटदा से कपास का निर्यात किया जाता था, यानी कि गुजरात से चावल का निर्यात होता था और लोथल व सुरकोटदा से कपास का निर्यात होता था। अगला पॉइंट है कि सिंधु से निर्यात की वस्तुएँ तांबा, मोर, हाथी दांत की वस्तुएँ, हाथी दांत की वस्तुएँ, कंघा, सूती कपड़ा थी, यानी कि जो सिंधु से निर्यात की वस्तुएँ थी वो आपका तांबा था, मोर था, ठीक है, हाथी दांत की वस्तुएँ थी, कंघा था, सूती कपड़ा, ये सब था, ओके। चलिए आगे देखिए एक पॉइंट और है। देखिए जो तौल की इकाई होती थी, ठीक है, वो तौल की जो इकाई होती थी फ्रेंड्स सिंधु समाज में वो आपका सोलह अनुपात में थी, यानी कि सोलह के अनुपात में थी। और मोहन मोहनजोदड़ो से सिप एवं लोथल से हाथी दांत का पैमाना मिला है, ठीक है।
अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हम लोग पढ़ेंगे आयातित वस्तुएँ, यानी कि कौन-कौन सी वस्तुएँ कहाँ-कहाँ से आयात निर्यात इनका होता था, ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग जानेंगे। तो चलिए सबसे पहले देखिए इधर आपका आयातित की जाने वाली वस्तुएँ दिया गया है और इधर स्थल या फिर क्षेत्र दिया गया है। सबसे पहले देखिए हम लोग सोना देखेंगे तो सोना आपका अफगानिस्तान, फारस, भारत में कर्नाटक से यानी कि आयातित की जाती थी, ठीक है। और दूसरा पॉइंट दिया है आपका चांदी। चांदी देखिए ईरान और अफगानिस्तान से यानी कि आयातित की जाती थी। और तीसरा है आपका तांबा। तांबा देखिए खेतड़ी या बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है आपका यूपी सॉरी राजस्थान में है ये, ठीक है, यानी कि इंडिया के अंतर्गत, यानी कि भारत में हमारा जो खेतड़ी है, ठीक है, ये तांबा के लिए बहुत ही फेमस है। और आपका बालू बलूचिस्तान से ही भी इसका निर्यात किया जाता था, ठीक है। अगला है आपका टीन। टीन देखिए ईरान यानी कि मध्य एशिया और अफगानिस्तान से आयातित किया जाता था। सेल खड़ी जो होता है वो आपका बलूचिस्तान, राजस्थान, गुजरात से आयात होता था इसका। हरित मणि जो है वो दक्षिण भारत से आयात इसका किया जाता था। शंख एवं कौड़िया जो है वो सौराष्ट्र यानी कि गुजरात, ठीक है, और दक्षिण भारत से इसका आयातित किया जाता था, ठीक है। नील रत्न जो है वो आपका बदख्शां, ठीक है, यानी कि अफगानिस्तान से आयातित किया जाता था। जो सीसा है देखिए यहाँ पर ये आपका ईरान, राजस्थान, अफगानिस्तान, दक्षिण भारत से आयातित होता था। शिलाजीत जो है वो आपका हिमालय क्षेत्र से आयातित होता था। फिरोजा ईरान से आयातित होता था। और लाजवर्त जो होता है वो आपका बदखारम यानी कि अफगानिस्तान और मेसोपोटामिया से आयातित होता था। तो I hope friends आप सभी लोगों को ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो अब हम लोग बात करेंगे मुहरे और लिपि, ठीक है, यानी कि उस टाइम कौन-कौन से मुहरे चलती थी, क्या लिपियाँ थी, ठीक है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले देखिए मुहरे और लिपियों के बारे में। तो यहाँ पर देखिए जो हड़प्पा संस्कृति की जो सर्वोत्तम कलाकृतियाँ हैं फ्रेंड्स, ठीक है, उसकी मुहरें ये आम तौर पर मुहरें चौकोर होती थी, यानी कि जो हड़प्पा संस्कृति की मुहरें थी ये आमतौर पर चौक चौकोर होती थी, लेकिन बेलनाकार, वृत्ताकार, आयताकार मुहरें भी मिली हैं, ठीक है। देखिए अधिकांश मुहरें जो हैं वो आपके सेल खड़ सेल खड़ी की बनी थी, परंतु कुछ कुछ गोमेद मिट्टी व चर्ट की भी बनी थी, ठीक है। अगला पॉइंट है इसमें कि मुहरों पर सर्वाधिक चित्र एक सींग वाले षाड़ यानी कि वृषभ का है, ठीक है, यह ध्यान दीजिएगा। हड़प्पा संस्कृति के जो मुहर थे उसमें सर्वाधिक चित्र जो है मुहरों पर वो आपके एक सींग वाले गैंडे यानी कि षाड़ वृषभ का है, ठीक है। अगला आपका पॉइंट है कि सिंधु सभ्यता की लिपि भाव चित्रात्मक है, ये यह क्रमशः दाईं ओर से बाईं ओर और तथा बाईं ओर से दाईं ओर लिखी जाती है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा जो सिंधु सभ्यता की लिपि है फ्रेंड्स वो आपकी भाव चित्रात्मक थी, ये आपकी दाईं ओर दाईं ओर से बाईं ओर तथा बाईं ओर से दाईं ओर लिखी जाती है। इस पद्धति को ब्रोस्टोफेदोन कहा कहते हैं, ठीक है। इस लिपि को क्या, सॉरी, इस पद्धति को बेस्ट्रोफेदोन कहते हैं।
आगे अब हम लोग पढ़ेंगे धार्मिक जीवन, ठीक है? यानी कि हड़प्पा सभ्यता के लोग जो थे उनके धार्मिक जीवन क्या था, कैसे था, इसके बारे में डिस्कस होगा, ठीक है? तो देखिए फ्रेंड, जो हड़प्पा सभ्यता के लोग थे वो मानव, पशु तथा वृक्ष, ठीक है, तीनों रूपों में भगवान की उपासना करते थे। देखिए लोगों का जो धार्मिक जीवन है वो हिंदू जीवन पद्धति से मिलता था, ठीक है। हड़प्पा के पुरा स्थल से प्राप्त मिट्टी की मूर्तियों, पत्थर की छोटी मूर्तियों, मुहरों, पत्थर निर्मित लिंग एवं योनियों, मृदभांडों पर चित्रित चिन्हों से यह परिलक्षित होता था कि धार्मिक विचारधारा मातृदेवी, पशुपतिनाथ, लिंग योनि, वृक्ष प्रतीक, पशु जल आदि की पूजा की जाती थी, ठीक है। आगे है कि हड़प्पा सभ्यता से स्वास्तिक और चक्र के साक्ष्य मिले हैं। अभी हमने ऊपर बताया कि हड़प्पा सभ्यता से आपके स्वास्तिक का चिन्ह मिला है, ठीक है, और चक्र का भी जो साक्ष्य है वो आपके हड़प्पा सभ्यता से ही मिले हैं, जो सूर्य पूजा के प्रतीक हैं। इस सभ्यता के लोग भूत प्रेत, तंत्र मंत्र, जादू टोना आदि में भी विश्वास करते थे, ठीक है। अब अगला है आपका यहाँ पर सभ्यता का अंत या फिर पतन, ठीक है। तो देखिए जो सभ्यता का अंत या पतन हुआ है, देखिए ये लगभग आपका उनतालीस सौ वर्ष पहले बड़ा बदलाव देखने को मिलता है, ठीक है। देखिए अचानक लोगों ने फ्रेंड्स इन नगरों को छोड़ दिया और इस सभ्यता का अंत एक रहस्य बना हुआ है, ओके। अलग-अलग विद्वानों ने इसके पतन के कारणों को लेकर अनेक मत दिए हैं। प्राकृतिक आपदाएं जैसे कि बाढ़, सूखा, नदी के बहाव में परिवर्तन इस सभ्यता के पतन का मुख्य कारण माना जाता है। यानी कि जो हड़प्पा सभ्यता था, ठीक है, सॉरी हड़प्पा सभ्यता नहीं, हाँ ठीक है, वही हड़प्पा सभ्यता, ठीक है। इसका अंत उनतालीस सौ वर्ष पहले यानी कि अंत हो गया था इसका, और इसका एक रहस्य बना हुआ था। लेकिन अलग-अलग विद्वानों ने ये कहा है कि यहाँ पर जैसे कि बाढ़, सूखा, नदी के बहाव में परिवर्तन, ठीक है, इसी सभ्यता के पतन का ये सब मुख्य कारण माना जाता है। अब इसके बाद देखिए फ्रेंड्स हम लोग थोड़ा सा कुछ अभ्यास प्रश्न करेंगे, ठीक है। तो देखिए I hope आप सभी को क्वेश्चंस क्लियरली आ रहे होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए जो हमारा यहाँ पर अभ्यास प्रश्न है, पहला क्वेश्चन आपके देखिए कथन और कारण वाले हमने लिए हैं, ठीक है। ये सब क्वेश्चन देखिए आपके एनसीईआरटी बेसिस पर है और ये सब आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अभी इसके बाद हम आप लोगों को कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर भी कराएंगे सॉल्व, ठीक है, आज ही के क्लास में, यानी कि जो भी इस चैप्टर से आपके क्वेश्चंस बने हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए कथन क्या दिया है कि हड़प्पा सभ्यता को आद्य इतिहास के अंतर्गत माना जाता है, ठीक है, यानी कि हड़प्पा सभ्यता को आद्य इतिहास के अंतर्गत माना जाता है। तो ये तो बिल्कुल ही सही बात है फ्रेंड्स, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता को और कारण इसका दिया गया है कि हड़प्पा एक नगरीय संस्कृति थी, इस सभ्यता के नगर विश्व के प्राचीनतम और सुनियोजित नगर हैं, ठीक है। सही विकल्प का चयन करें। तो देखिए पहला दिया है ए और आर दोनों सही है और ए आर की सही व्याख्या है। बी है ए और आर दोनों सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। थर्ड ऑप्शन है आपका ए सही है परंतु आर गलत है और लास्ट आपका डी आंसर है फोर्थ, ए गलत है परंतु बी, सॉरी ए गलत है परंतु आर सही है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कि देखिए ए और आर दोनों ही सही है, लेकिन यहाँ पर जो आर है वो ए की सही व्याख्या नहीं कर रहा है। देखिए जो हड़प्पा हड़प्पा सभ्यता आद्य इतिहास के अंतर्गत माना जाता है, ये बिल्कुल सही बात है, ठीक है, लेकिन दोनों बातें सही गई हैं, लेकिन हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत ये जो इसके कारण कहा गया है कि हड़प्पा एक नगरीय संस्कृति है, इस सभ्यता के नगर विश्व के प्राचीनतम और सुनियोजित नगर हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इसका जो कारण है ये इस पे ठीक आ नहीं रहा है, ठीक है। बाकी सही तो दोनों ही है, लेकिन इसका जो व्याख्या है वो सही कर नहीं रहा है कारण, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर जो राइट ऑप्शन बनेगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन फिर से आपके कथन और कारण वाले हैं, ठीक है। यहाँ पर ये मिस्टेक हो गया है, ओके, कथन नहीं नहीं ठीक है, दोनों कथन ही रहेगा यहाँ पर, ठीक है। पहला है आपका ए कि पाषाण उपकरणों का निर्माण दो प्रकार से किया जाता था। पहला पत्थर से, यानी कि पहला पत्थर से पत्थर को काटना और दूसरा दबा शल्क तकनीक, ठीक है। तो हमने ये भी आपको बताया था फ्रेंड्स, ठीक है, यह भी आपका बिल्कुल सही यानी कि कथन जो है वो दिया गया है। सेकंड कथन है आपका कि पूरा पाषाण काल में पत्थर के औजार बनाए जाने वाले स्थान को उद्योग स्थल कहते थे। तो देखिए फ्रेंड्स, हालांकि ये ऑप्शन तो आपके कारण सॉरी कथन ए भी सही है और कथन बी भी सही होगा, ठीक है, कि जो पाषाण उपकरण हैं इनके निर्माण के दो प्रकार थे, ठीक है। हमने आपको बताया था फर्स्ट क्लास में कि पहला पत्थर से पत्थर को टकरा कर यानी कि टकराना और दूसरा दबा शल्क तकनीक, ठीक है। और ये भी बात सही है कथन बी कि पूरा पाषाण काल में पत्थर के औजार बनाए जाने वाले स्थान को उद्योग स्थल कहा जाता था, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल सही ऑप्शन बी हो जाएगा कि ए एवं बी दोनों सही है और ए सही यानी कि जो ए है उसका सही स्पष्टीकरण बी नहीं है, ओके। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखेंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है।
अगला है आप लोगों का थर्ड क्वेश्चन। देखिए इसमें भी कथन ए और कथन बी दिया गया है, ठीक है। सबसे पहला हम लोग कथन ए देखेंगे। इसमें है कि पूरा पाषाण काल दो शब्दों पूरा यानी प्राचीन और पाषाण यानी पत्थर से बना है, जो कि बिल्कुल सही बात कही गई है कथन ए में। कथन बी है कि पूरा पाषाण काल मानव इतिहास की 99% कहानी बताता है, जो कि बिल्कुल सही बात है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ए और बी दोनों ही सही है और ए जो है वो सही स्पष्टीकरण बी है, ठीक है, उसका सही स्पष्टीकरण बी दे रहा है। तो यहाँ पर देखिए आपका राइट ऑप्शन ए ही बिल्कुल करेक्ट होगा, बाकी ऑप्शन आपको देखने की जरूरत नहीं है। ओके, चलिए यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन है आपका चौथा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है कि प्राचीन समय में आरंभिक मानव को आखेटक खाद्य संग्राहक क्यों कहा जाता था। तो हमने आपको देखिए थ्योरी वाले फर्स्ट यानी कि पार्ट वन में, चैप्टर टू के पार्ट वन में ये यानी कि थ्योरी पढ़ाया है, आप लोग ध्यान से पढ़े होंगे तो क्वेश्चन का आंसर अच्छे से कर पाएंगे, ठीक है। आंसर है पहला आपका यहाँ पर कि भोजन का संग्रह करने के आधार पर, सेकंड है पशुओं तथा जंगली जानवरों को शिकार करने के आधार पर, सी है नई नई जगहों पर घूमने के कारण, और चौथा है आपका चिड़िया तथा मछलियाँ पकड़ने के आधार पर। तो देखिए जो प्राचीन समय के फ्रेंड्स आरंभिक मानव को आखेटक खाद्य संग्राहक क्यों कहा जाता था, ठीक है। तो यहाँ पर क्यों कहा जाता था फ्रेंड्स, तो ये इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा चिड़िया तथा मछलियों को पकड़ने के आधार पर इनको मानव को यानी कि इन मानवों को आखेटक खाद्य संग्राहक कहा जाता था, ठीक है। तो जो राइट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है आपका यहाँ पर पांचवा कि आखेटक खाद्य समुदाय के लोग किस कारण एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते हैं। पहला ऑप्शन है आपका भोजन के लिए नए विकल्प, सेकंड है आपका मवेशियों के लिए चारे हेतु नई जगह, सी है आपका बदलती जलवायु के कारण, और डी है आपका उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो राइट ऑप्शन होगा, जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि आखेट आखेटक खाद्य समुदाय के लोग किस कारण एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते हैं, तो उनकी जो बदलती जलवायु होती है इसके कारण वो लोग एक जगह से दूसरी जगह तक घूमते रहते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर सिक्स होगा हमारा, ठीक है। देखिए यहाँ पर आपको निम्न कथनों पर विचार करना है, उसके बाद आपको आंसर बताना है, ठीक है। देखिए आपका कथन ए दिया गया है, ये भी देखिए हमने आपको भीमबेटका के बारे में पढ़ाया है, उसी से क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ठीक है। क्वेश्चन है कथन ए है कि भीमबेटका हुंसी, ठीक है, हुंसी और कुरनुल की गुफाओं से मनुष्य के आखेटक व संग्राहक होने के प्रमाण मिले हैं, ठीक है। और ऑप्शन नंबर बी है आपका कि कुरनुल गुफा से मिले राख के अवशेष से स्पष्ट होता है कि पूरा पाषाणिक आरंभिक लोग आग से परिचित थे, जो कि बिल्कुल गलत होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर आपका, सॉरी, आपका जो कथन है ए वो सही होगा, लेकिन कथन बी आपका सही नहीं है। तो यहाँ पर आपको बताना है उपरोक्त में से कौन सा या फिर कौन से कथन सत्य हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए ही पहला आपका, यानी कि फर्स्ट सही होगा कि ए सही है और बी जो है वो गलत है, ओके। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्न दिए गए कथनों में से गलत कथन चुनिए, ठीक है। अब यहाँ पर भी आपको कथन वाइज ही बताना है, यानी कि कुछ कथन दिए गए हैं उसमें से आपको बताना है, ठीक है। वन मिनट, चलिए पहला कथन आपको दिया गया है कि मेहरगढ़ पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में स्थित है, यहाँ से गेहूं और जौ के अवशेष मिले हैं, ठीक है। और बी ऑप्शन आपका दिया गया है कि कोल्डिहवा उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद जिले में अवस्थित है, यहाँ से चावल और जानवरों की हड्डियों के टुकड़े प्राप्त हुए हैं। सी ऑप्शन है आपका कि चिरांद आधुनिक बिहार राज्य में है, यहाँ से गेहूं, हरे चने, जौ, भैंस और बैल के अवशेष मिले हैं। और डी है कि गुफक्राल आधुनिक बिहार में स्थित है, यहाँ से गेहूं और दलहन के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन, सॉरी, जो गलत ऑप्शन आपको चुनना है, ठीक है। यहाँ पर करेक्ट तो बिल्कुल ये भी देखिए, ये भी आपका सही है, ये भी आपके देखिए पाकिस्तान से ही मिले हैं, और जो कोल्डिहवा उत्तर प्रदेश यहाँ पर आपके चावल के साक्ष्य मिले ही हैं, ये भी आपका बिल्कुल सही होगा, ठीक है। और चिरांद आधुनिक बिहार राज्य में, ये भी हमने आपको पढ़ाया था चिरांद वाले टॉपिक पर, ठीक है, पार्ट वन में। तो यहाँ पर जो सबसे गलत होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर डी होगा कि जो गुफ क्राल है वो आधुनिक बिहार में स्थित है, ठीक है, यहाँ गेहूं और दलहन के साक्ष्य मिले हैं, तो यही आपका सबसे गलत आंसर हो जाएगा, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए हड़प्पा के संदर्भ में सही कथन का चयन कीजिए। तो यहाँ पर देखिए आपको हड़प्पा के संदर्भ में सही कथन का चयन करना है। पहला कथन है आपका कि हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी, जो कि बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। देखिए हमने भी आपको बताया, अभी अभी पढ़ाया आज ही के क्लास में, ठीक है, कि हड़प्पा सभ्यता क्या है, एक नगरीय सभ्यता है, ठीक है। दूसरा है कि हड़प्पा सभ्यता में साफ सफाई पर विशेष ध्यान दिया जाता है, जो कि बिल्कुल सही बात है, ठीक है। तो यहाँ पर ए और बी दोनों सही है, तो देखिए राइट ऑप्शन आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि ए और बी दोनों सही हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए क्वेश्चन नंबर टेन है कि सिंधु सभ्यता के, ठीक है, सिंधु सभ्यता के पतन संबंधी नीचे दिए गए कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं। सबसे पहला देखिए आपका कथन है कि प्रमुख नदियों के मार्ग परिवर्तन और बाढ़ों के कारण यह सभ्यता नष्ट हो गई, ठीक है।
और सेकंड है कि वनों की सॉरी वनों की कटाई के कारण, सूखे के कारण वर्षा की कमी से यह सभ्यता नष्ट हो गई। और सी है कि आर्यों ने अपने आक्रमण द्वारा इस सभ्यता के लोगों का समूल नाश कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर टेन का, ठीक है, ये आपका ए बी सी, ठीक है, तीनों ही सही होगा, ठीक है। तो जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ओके। चलिए आगे हम लोग थोड़ा सा दो तीन क्वेश्चन है शिक्षण शास्त्री क्वेश्चन, ठीक है। तो हम दो क्वेश्चंस के आप लोगों को बताएंगे और एक आप लोगों को होमवर्क में रहेगा, ठीक है। आप लोग कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। देखिए शिक्षण शास्त्रीय क्वेश्चन है आपके यहाँ पर दिया गया है कि आप मध्य भारत के प्राचीनतम कृषि क्षेत्रों पर प्रोजेक्ट कार्य की तैयारी कर रहे हैं। आप छात्रों को निम्न में से किस क्षेत्र के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए कहेंगे? पहला है जयंतिया पहाड़ियाँ, दूसरा है विंध्य पहाड़ियाँ, तीसरा है अरावली पहाड़ियाँ और चौथा है किरथार पहाड़ियाँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर देखिए यदि आप मध्य भारत यानी कि प्राचीनतम कृषि क्षेत्र पर जब आप प्रोजेक्ट की तैयारी कर रहे हैं तो आप छात्रों को किस क्षेत्र के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए कहेंगे? तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन होगा जयंतिया पहाड़ियाँ, ठीक है। चलिए ये सब आपके देखिए शिक्षण शास्त्री क्वेश्चन से पेपर में भी आ ही सकते हैं, ओके। अगला क्वेश्चन है आपका कि नौ पाषाण काल प्रक्रमण, ठीक है, प्रक्रमण का अध्ययन कराते हुए सामाजिक विज्ञान की शिक्षिका कक्षा में पूछती है, क्या आपको लगता है जब मानव ने पहली बार अग्नि में पका हुआ मांस खाया होगा तो उसका स्वाद अच्छा लगा होगा? तो पहला ऑप्शन है आपका परिस्थिति के बारे में परिकल्पना करना, दूसरा है अनुभव की तुलना करना, तीसरा है परिस्थिति से अनुमान लगाना और चौथा है कारण और प्रभाव। तो देखिए यहाँ पर सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा कि जो भी उनके अनुभव हैं अब तक के, ठीक है, उससे वो यहाँ पर तुलना करेगा, ठीक है। तो जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए और शिक्षण शास्त्री क्वेश्चन में आज ये थर्ड आपका लास्ट है और ये आप सबके लिए होमवर्क है, आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा इसका आंसर, ठीक है। क्वेश्चन है कि एक शिक्षक अपनी पाठ्य योजना में छात्र हड़प छात्र हड़प्पा सभ्यता, ठीक है, छात्र जो है वो हड़प्पा सभ्यता के पतन के कारणों को बता सकेंगे। अनुदेशनात्मक उद्देश्य लिखता है या फिर लिखती है, यह उद्देश्य किसके अंतर्गत आएगा? आपको बताना है कि इसका जो उद्देश्य है वो किसके अंतर्गत आएगा, ज्ञान के, अवबोध के, अनुप्रयोग के या फिर संश्लेषण के। तो इसका आंसर फ्रेंड्स आप सभी लोगों को कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताना है, ठीक है। ज्ञान, अवबोध, अनुप्रयोग, संश्लेषण, ये आप लोगों को टाइप करके कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ठीक है। और इस क्वेश्चंस के बारे में हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे, देखना चाहेंगे कितने लोग अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है, किसकी तैयारी कितनी अच्छी गई है, बस ये हम देखना चाहते हैं। तो इसलिए आप लोगों के लिए एक क्वेश्चंस होमवर्क रहेगा, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे विगत वर्षों में पूछे गए प्रश्न। तो देखिए फ्रेंड जो भी हमारे सी टेट में क्वेश्चंस पूछे गए हैं इसके बारे में हम थोड़ा सा आप लोगों से डिस्कस करेंगे, ओके। चलिए तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपका देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि पहले के पूरा स्थलों में से एक पूरा स्थल बुर्ज होम में खाना पकाने के लिए चूल्हों चूल्हों के चिन्ह मिले हैं। पहला ऑप्शन है झोपड़ियों के अंदर, दूसरा है झोपड़ियों के बाहर, तीसरा है झोपड़ियों के अंदर और बाहर दोनों, और डी है झोपड़ियों से दूर। ये देखिए फ्रेंड्स जो क्वेश्चन है आपके सी टेट दिसंबर 2021 और जनवरी 2022, ठीक है, यानी कि दो बार ये क्वेश्चन पूछे गए हैं कि जो भी आपके पूरा सॉरी पहले के जो भी पूरा स्थल है, ठीक है, उनमें से जो एक पूरा स्थल है बुर्ज होम, यहाँ पर खाना पकाने के लिए चूल्हों के जो चिन्ह मिले हैं वो कहाँ पर मिले हैं, ठीक है। तो इसका क्या होगा राइट ऑप्शन फ्रेंड्स, यहाँ पर झोपड़ियों से दूर, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। ये दो बार आपसे क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, ठीक है, सी टेट दिसंबर 2021 में और जनवरी 2022 में ऑनलाइन शिफ्ट वाले क्वेश्चंस में देखिए ये आया गया है, आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, अच्छा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर कैसे आ गया भाई? अच्छा चलिए कोई बात नहीं है, क्वेश्चन नंबर फोर दे दिया है तो हम लोग ऐसे ही सॉल्व करेंगे इसको, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, देखिए कथन है, ठीक है। कथन ए है कि लगभग बारह हजार साल पहले भारत में कई क्षेत्रों में ए, गर्मी बढ़ने के कारण घास वाले मैदान बनने लगे। और कथन बी है कि हिरण, बारहसिंगा, बकरी, भेड़ और मवेशी जैसे जानवरों की संख्या बढ़ी है, ठीक है। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है ए और बी दोनों सही है, ए का कारण बी है और बी ऑप्शन दिया गया है कि ए एवं बी दोनों सही है किंतु ए का कारण बी नहीं है। सी है ए सही है किंतु बी गलत है, और डी है कि ए गलत है किंतु बी सही है। ये आपका देखिए सी टेट इकतीस जनवरी 2021 यानी कि ऑनलाइन शिफ्ट में ये क्वेश्चंस आप सभी लोगों से पूछे गए हैं, ठीक है। तो चलिए इसका हम लोग सही ऑप्शन देखेंगे कि कथन ए और कथन बी क्या है, सही है या गलत है, ठीक है। तो यदि आप लोगों को पता होगा तो कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। नहीं पता है तो कोई बात नहीं, चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं, एक बार फिर से देखते हैं कथन ए क्या दिया है। तो देखिए जो कथन ए दिया गया है कि लगभग बारह हजार साल पहले भारत में कई क्षेत्रों में गर्मी बढ़ने के कारण घास वाले मैदान बनने लगे, तो बिल्कुल सही बात है, ठीक है। और यहाँ पर जो संख्या जानवरों की संख्या बढ़ी है, ठीक है, ये गलत बात है, ये बढ़ी नहीं है बल्कि पहले की अपेक्षा अब घट गई है, ओके। तो यहाँ पर सॉरी सॉरी ठीक है, हाँ बिल्कुल सही बात है, जो हिरण, बारहसिंघा, बकरी, भेड़ और मवेशी जैसे है ना, तो हाँ ठीक है। यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। तो यहाँ पर देखिए बात तो दोनों ही सही कही गई है, लेकिन जो इसका कारण है ए का बी वो नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर राइट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी कि ए एवं बी दोनों सही है किंतु ए का कारण बी नहीं है, दोनों अलग अलग बातें कही गई हैं, ठीक है। बातें दोनों ही सही कही गई हैं लेकिन दोनों की मतलब जो है वो अलग अलग है, सेम नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग क्या है।
अब क्वेश्चन है आपका कि हड़प्पा हड़प्पा सभ्यता के लोग बनाते थे, ठीक है। क्वेश्चन है हड़प्पा सभ्यता के लोग बनाते थे। पहला है पत्थर की मुहरें, ठीक है, वन मिनट यहाँ पर देखते हैं। पहला है पत्थर की मुहरें, दूसरा है पीले रंग से डिजाइन किए गए पात्र, ओके, पीले रंग से डिजाइन किए गए पात्र। सी है आपका लोहे से बनी तकलियां, डी है सोने से बने बर्तन। अब यहाँ आपको बताना है केवल ए बी तथा सी, केवल बी सी तथा डी, केवल ए तथा सी, केवल ए तथा डी। और ये जो क्वेश्चंस है फ्रेंड्स ये आपके सी टेट 31 जनवरी 2021 में पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप सभी लोग यदि बताना चाहें तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है। क्वेश्चन क्या पूछा था एक बार फिर से देखिए और इसके बाद समझिए कि हड़प्पा सभ्यता लोग सॉरी हड़प्पा सभ्यता के लोग बनाना जानते थे तो केवल वो पत्थरों की मुहरें और सोने से बने बर्तन, ठीक है, यानी कि केवल ए और डी ही वो बनाना जानते थे, ठीक है, पत्थरों से मुहरे और सोने से बने बर्तन। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी कि केवल ए और डी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। देखिए क्वेश्चन है आपका कि भारत में आरंभिक मानवों पर, ठीक है, भारत में आरंभिक मानवों पर समझ के लिए निम्नलिखित में से किसे एक प्राथमिक स्रोत माना जा सकता है। पहला ऑप्शन है आपका आ, कांगड़ा शैली का शैली की चित्रकला, दूसरा है आपका गिरनार का शैली अभिलेख, तीसरा है पादशाहनामा चित्रकला और चौथा है मध्य प्रदेश की शैल चित्रकला। ये देखिए फ्रेंड्स आपका सी टेट दिसंबर 2019 यानी कि ऑफलाइन वाले शिफ्ट में आया था, ठीक है। और 2018 से लेकर के अब तक के जितने आप लोगों के ऑनलाइन शिफ्ट कराए गए हैं, ठीक है, इसका सभी हम आप लोगों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर भी कराएंगे, बशर्ते आप लोग कंटिन्यू चैनल पर बने रहिए। ओके, तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि जो भारत में आरंभिक मानवों पर समझ के लिए निम्नलिखित में से किसी एक प्राथमिक स्रोत माना जा सकता है, ठीक है, तो किसी एक प्राथमिक स्रोत माना जा सकता है फ्रेंड्स, इसका राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ही बिल्कुल करेक्ट होगा, मध्य प्रदेश की शैल चित्रकला, ठीक है। ये सब आप लोग यदि थ्योरी अच्छे से पढ़ पाते हैं तो क्वेश्चन का ऑप्शन भी आप लोग सही सही करेक्ट यानी कि चूज कर पाएंगे। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन है आ, हमारा कि हम यह आज कैसे जानते हैं कि पूरा पाषाण युग में भारत में शुतुरमुर्ग होते थे, यानी कि आज हम यह कैसे जान सकते हैं कि पूरा पाषाण युग में भारत में शुतुरमुर्ग होते थे, शुतुरमुर्ग होते थे, ठीक है। तो सबसे पहला ऑप्शन है यहाँ पर आपका, देखिए उस समय की कृतियों में इन पक्षियों का विविध लेखा हमें मिलता है। बी ऑप्शन है महाराष्ट्र के पटनेपुरा स्थल में शुतुरमुर्ग के अंडों के अवशेष मिले हैं। तीसरा शुतुरमुर्ग पर मौखिक स्मृतियां हमारे पास दिल्ली के राष्ट्रीय संग्रहालय में अभिलेख है, ठीक है, और डी है कि विदेशी यात्रियों के वृत्तांतों में इनका वर्णन है। ये देखिए क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स आपका सी टेट दिसंबर 2019 में इसको भी पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसका जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट होगा कि ये आपका महाराष्ट्र के पटनेपुरा स्थल से शुतुरमुर्ग के अंडे के अवशेष मिले हैं। ये हम आप लोगों को पार्ट वन वाले क्लास में यानी कि अध्याय दो पार्ट वन वाले क्लास में हम आप लोगों को थ्योरी में पढ़ा चुके हैं। आप लोग ध्यान से पढ़िए, सारे क्वेश्चंस का आंसर आप लोग अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है देखिए आपका कि हड़प्पा सभ्यता का पतन कैसे हुआ। क्वेश्चन क्या था, हड़प्पा सभ्यता का पतन कैसे हुआ। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो क्वेश्चन पूछा गया है इसमें आपका ए है कि ऐसा लगता है कि शासकों का नियंत्रण समाप्त हो गया, बी है जंगलों का विनाश हो गया, सी है सभ्यता के पूरे क्षेत्र में बाढ़ आ गई और डी है संभवतः नदियां सूख गईं। ठीक है, अब इसमें आपको बताना है कि हड़प्पा सभ्यता का पतन कैसे हुआ। ऑप्शन ए में है ए बी और सी, बी में है ए बी और डी, सी में है ए सी और डी और डी में है बी सी और डी। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो क्या होगा, यानी कि हड़प्पा सभ्यता का पतन कैसे हुआ, हमने ये आपको आज ही के क्लास में आ, बताया था। ठीक है, तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स आपका ए सी और डी होगा। ठीक है, ए सी और डी। यहाँ पर देखिए जंगलों के विनाश के बारे में हम लोगों ने आज कहीं नहीं पढ़ा था। ठीक है, तो इसको छोड़ करके बाकी ये सभी यानी कि ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ए सी और डी। ये देखिए फ्रेंड्स सी टेट दिसंबर 2019 में भी क्वेश्चंस आए हुए थे। ठीक है, तो इसलिए आप लोग थोड़ा सा एनसीईआरटी पर जोर दीजिए और बिना एनसीईआरटी के आप लोग सी टेट क्वालिफाई कर ही नहीं पाएंगे, ये हमारा दावा है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है कि मानव इतिहास में निम्नलिखित में से कौन सी अवधि यानी कि काल सबसे लंबी है। ओके, नवपाषाण काल, महापाषाण काल, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल। ये देखिए आपका सी टेट 9 दिसंबर 2018 को क्वेश्चंस पूछे गए हैं। ठीक है, कि जो मानव इतिहास में जो सबसे लंबी अवधि है, ठीक है, वो किसकी है। ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा पूरा पाषाण काल। ओके, ऑप्शन नंबर सी होगा बिल्कुल करेक्ट, पूरा पाषाण काल। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। देखिए क्वेश्चन है कि भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में हड़प्पा के नगर सबसे बड़ी संख्या में मिले हैं। यानी कि भारत के जो निम्नलिखित राज्य में से हड़प्पा नगर आ, मिले हैं, ठीक है, तो उसमें से सबसे बड़ी संख्या में कहाँ पर मिले हैं हड़प्पा नगर। पहला है आपका गुजरात, सेकंड है जम्मू कश्मीर, सी है आपका पंजाब और डी है आपका यानी कि चौथा हरियाणा। ये भी देखिए सी टेट 9 दिसंबर 2018 को आपसे क्वेश्चंस में पूछे गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स यानी कि भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में हड़प्पा के नगर सबसे बड़ी संख्या में मिले हैं, तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए होगा बिल्कुल करेक्ट, गुजरात में। ठीक है, ये सब हम आप लोगों को थ्योरी वाले क्लास में पढ़ाए हैं, आप लोग पार्ट वन में जा कर के देख सकते हैं, एक बार ज़रूर देखिएगा।
अगला क्वेश्चन है कि ठीक है, वन मिनट, चलिए क्वेश्चन है कि महापाषाणों के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? यानी कि महापाषाण के बारे में आपको निम्नलिखित चार कथन दिए गए हैं, कौन सा कथन सही है आपको बताना है, ठीक है। पहला ऑप्शन है ये पत्थर के औजार बनाने के लिए कच्चा माल उपलब्ध कराते हैं। बी है ये सभी भूमिगत और दृष्टि से ओझल रूप में पाए गए थे। और सी ऑप्शन है कि ये भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम में संकेंद्रित हैं, यानी कि संकेंद्रित थे, ठीक है। और डी है इनका उपयोग दफन करने की जगहों को चिन्हित करने के लिए किया जाता है। ये क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स सी टेट 18 से सितंबर 2016 को पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो महापाषाणों के विषय में फ्रेंड्स आपसे कथन पूछे गए थे, ठीक है, इसका जो सबसे राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी ही इसका बिल्कुल करेक्ट होगा कि इनका उपयोग दफन करने की जगहों को चिन्हित करने के लिए किया जाता है, किया जाता था, ठीक है, महापाषाणों के लिए, यानी कि ये सबसे करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पर। ओके, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन अब हम लोग चलेंगे, देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या है। देखिए क्वेश्चन है कि मनुष्य ने कुछ क्षेत्रों में लगभग 8000 वर्ष पहले गाँव में रहना आरंभ किया था, निम्नलिखित में से वे क्षेत्र कौन से थे, यानी कि कौन से क्षेत्र थे। ये देखिए क्वेश्चन आपका सी टेट 21 सितंबर 2014 में पूछा गया था। पहला ऑप्शन है आपका नर्मदा के आसपास के क्षेत्र, दूसरा है आपका सुलेमान तथा किरथर पहाड़ियाँ, सी ऑप्शन है यानी कि थर्ड गंगा तथा यमुना दोआब, और चौथा लास्ट है आपका दक्कन तथा कोंकण। तो देखिए फ्रेंड जो मनुष्य ने कुछ क्षेत्रों में लगभग 8000 वर्ष पहले गाँव में रहना आरंभ किया था, ठीक है, तो वो निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र है। ओके, तो आपको बताना है इसमें से कौन सा क्षेत्र है। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन हो जाएगा सुलेमान तथा किरथर पहाड़ियाँ। मोस्ट इंपॉर्टेंट, इससे देखिए क्वेश्चन हमेशा बनते हैं सुलेमान तथा किरथर पहाड़ियों से, ठीक है, कुछ ना कुछ क्वेश्चन हर साल ही आते हैं। अभी पिछली बार जो चौबीस जनवरी हाँ चौबीस जनवरी 2024 को भी एग्जाम जो हुआ था, ठीक है, 25 जनवरी को हुआ था शायद, हाँ 25 जनवरी को, इसमें भी देखिए ये क्वेश्चंस आए थे सुलेमान तथा पहाड़ियाँ वाले। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा आखेटक खाद्य संग्राहक के एक स्थान से दूसरे स्थान की ओर घूमते रहने के कारण नहीं था, ठीक है, यानी कि घूमते रहने का कारण नहीं था। ये देखिए फ्रेंड्स आपका 21 सितंबर 2014 में ये भी क्वेश्चंस पूछे गए थे, ठीक है। तो हमसे जो क्वेश्चंस पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा आखेटक खाद्य संग्राहक एक स्थान से दूसरे स्थान की ओर घूमते रहने का कारण नहीं था, ठीक है। तो पहला देखिए ऑप्शन दिया गया है कि एक स्थान पर रहने से संसाधनों की कमी हो जाती है, ठीक है, बिल्कुल सही बात है और आपसे नॉट वाले क्वेश्चन पूछे हैं, संसाधनों की कमी तो हो ही जाती है। बी है उन जानवरों का पीछा करना जिसका वे स्वीकार कर, शिकार करते थे, बिल्कुल सही बात है। सी है कि संसाधनों के लिए अन्य आखेटक खाद्य संग्राहक समूहों से संघर्ष करना, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और डी है कि जल संस-, संसाधनों की खोज के लिए, तो बिल्कुल सही बात है, जो नहीं होगा वही सही है फ्रेंड्स, क्योंकि देखिए हमसे पूछा ही क्या था, आ, नहीं वाला पूछा था कि कारण नहीं था, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी कि जो नहीं वाला होगा वही सही होगा क्योंकि हमसे पूछा ही नहीं था। ओके, चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है आपका कि मानव इतिहास में कौन सा कालयुग सबसे लंबा है। तो देखिए अभी इसके पहले भी आ, हमने ये क्वेश्चन कराया था, ठीक है, कि सबसे लंबा काल किसका है, ठीक है। देखिए ये आपका 21 सितंबर 2014 का आया है, पूरा पाषाण काल, महापाषाण काल, मध्य पाषाण युग और नवपाषाण युग, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स जो आपका अभी ये क्वेश्चंस हमने बताया, ठीक है, कि सबसे लंबा, ओके, पूरा पाषाण काल, अच्छा कहीं पूरा पाषाण काल भी, चलिए ये क्वेश्चन हम आप लोगों को छोड़ दे रहे हैं होमवर्क के लिए, ठीक है। एक जगह हमने क्वेश्चंस बताया था, ठीक है, आप लोग थ्योरी में पढ़ करके इस क्वेश्चंस का हमें आंसर जरूर करिएगा। ओके, पूरा पाषाण, पूरा पाषाण काल ही है, ठीक है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, यही वाला सही है आपका। जो मानव इतिहास में कौन सा सबसे लंबा युग आ, काल है, युग चला है, ठीक है, वो आपका पूरा पाषाण है। ओके, चलिए ये देखिए 2014 में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, डैश में प्राचीन शैली चित्रकला मिली थी, या यानी कि कहाँ पर प्राचीन शैली चित्रकला मिली है। पहला ऑप्शन है आपका कर्नाटक तथा तमिलनाडु, बी है तमिलनाडु तथा आंध्र प्रदेश, सी है आंध्र प्रदेश तथा उड़ीसा, डी है मध्य प्रदेश तथा उत्तर प्रदेश। तो यहाँ ये भी देखिए आपका सीटेट इक्कीस सितंबर 2014 को क्वेश्चंस पूछे गए हैं ये, ठीक है। तो इसका देखिए फ्रेंड्स जो राइट ऑप्शन होगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल सही होगा, मध्य प्रदेश तथा उत्तर प्रदेश में आपकी प्राचीन शैली चित्रकला मिली है। ओके, ऑप्शन नंबर डी यानी कि फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा, हड़प्पा का स्थल नहीं है। ये भी 2014 में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। पहला ऑप्शन है राखीगढ़ी, दूसरा है आपका सोत का कोह, और थर्ड ऑप्शन है सी गंगवेरी वाला, और चौथा है आपका डी चिरांद, ठीक है। तो इसका देखिए फ्रेंड जो राइट ऑप्शन होगा वो आपका चिरांद बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी कि जो हड़प्पा का स्थल नहीं है वो आपका चिरांद है, ठीक है। बाकी सब आपके हड़प्पा के ये सब स्थल है, ठीक है। तो जो नहीं होगा वही सही होगा क्योंकि हमसे पूछा ही वही है, ठीक है। तो जो राइट ऑप्शन होगा आपका चिरांद हो जाएगा यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट।
चलिए, अगला क्वेश्चन है आपका कि मध्य प्रदेश में स्थित भीमबेटका एक पूरा स्थल है। ये भी देखिए हमने आपको थ्योरी वाले क्लास में बताया है, ठीक है, आप लोग पढ़ सकते हैं वहाँ से अच्छे से, ओके। यानी कि देखिए जो मध्य प्रदेश में स्थित जो एक पूरा स्थल है भीमबेटका, ठीक है, वो पूरा पाषाणिक है, नवपाषाणिक है, महापाषाणिक है या फिर सूक्ष्म पाषाणिक है, ठीक है। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ये आपका देखिए राइट ऑप्शन हो जाएगा ए, पूरा पाषाणिक, ठीक है। यानी कि मध्य प्रदेश में स्थित जो भीमबेटका है वो आपका एक पूरा पाषाणिक पूरा स्थल है, ओके। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फ़र्स्ट आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है आपका, सॉरी, क्वेश्चन है कि किस स्थान पर मृतक को प्रायः उत्तर की ओर सिर करके दफनाया जाता था? यानी कि किस स्थान पर मृतक को, यानी कि मरे हुए व्यक्ति को उत्तर की ओर सिर करके दफनाया जाता था? इनाम गांव, बुर्जहोम, मेहरगढ़ या फिर भीमबेटका में, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा ये आपका होगा इनाम गांव, ठीक है। यहीं पर देखिए मृतक को उत्तर की ओर सिर करके दफनाया जाता था। ये देखिए आपका काफ़ी पहले, यानी कि सी टेट अट्ठाईस जुलाई 2013 को ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा पूरा पाषाण स्थल है? देखिए जो पूरा पाषाण स्थल है कौन सा, उसको आपको बताना है, ठीक है। तो सबसे पहला ऑप्शन है आपका भीमबेटका, दूसरा है बुर्जहोम, तीसरा है इनाम गांव और चौथा है आपका हल्लूर, ठीक है। तो इसमें जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो आपका भीमबेटका होगा। क्वेश्चन को घुमा के दिया है और ये देखिए आपका सीटेट 18 नवंबर 2012 को ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, ओके। राइट ऑप्शन आपका ए बिल्कुल करेक्ट था। चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन है देखिए कि लगभग उनतालीस सौ वर्ष पूर्व आरंभिक नगर हड़प्पा और मोहनजोदड़ो कई कारणों से समाप्ति की कगार पर आने लगे। निम्नलिखित में से कौन सा उन कारणों में से एक नहीं है? ये क्वेश्चन देखिए अभी हमने ऊपर बताया था आपको, ठीक है, कौन सा नहीं है। तो ये देखिए आपका सी टेट छब्बीस जून 2011 को पूछा गया। तो आपको बताना है कि जो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो किन कारणों से समाप्ति के कगार पर आ गए थे, तो उनका कौन सा कारण नहीं है, यानी कि तीन कारण होंगे और जो नहीं होगा वही आपको बताना है, ठीक है। तो इसमें देखिए पहला है आपका जंगलों के विनाश और बाढ़ के कारण नगर नष्ट हुए। दूसरा है मवेशियों के चराने से मृदा आवरण नष्ट हो गया। सी है आपका नदियाँ सूख गई जिसके कारण नगर समाप्त हो गए। और डी है कि नगरों के बीच आपसी प्रतिद्वंदिता और लड़ाई, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो आपसे क्वेश्चंस पूछे गए थे, ठीक है, तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स यानी कि जो नहीं होगा, ठीक है, तो ये आपका मवेशियों को चराने से जो मृदा आवरण नष्ट हो गया, यही आपका कारण नहीं है, बाकी सब आपके कारण है यहाँ पर मोहनजोदड़ो और हड़प्पा को समाप्त होने का, ठीक है। ये भी आपके कब आया था फ्रेंड्स? तो ये सी टेट छब्बीस जून 2011 में ये क्वेश्चंस आपसे पूछे गए थे। देखिए सी टेट से तो आपके सॉरी सी टेट नहीं एन सी ई आर टी से आपके बहुत सारे क्वेश्चंस हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं। रीट हो गया, यूपी टेट हो गया, ठीक है, पी टेट हो गया, ये सब बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए, लेकिन हमने केवल बेस बनाया है आप सभी लोगों को सी टेट क्वालिफाई करवाने का, ठीक है, यानी अच्छे नंबर से। इसलिए मैं बस आप लोगों को सी टेट से ही रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व कराई हूँ, ओके। तो चलिए फ्रेंड्स देखिए आज की क्लास में बस इतना ही, पार्ट टू में, ठीक है, यानी कि चैप्टर टू था हमारा मानव विकास, सॉरी मानव का विकास प्रारंभिक समाज से नगर तक, पार्ट टू में हम लोग आज पढ़ लिए हैं, ठीक है, जितना भी हमारा बाकी थ्योरी था और इससे रिलेटेड जितने भी हमारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर में क्वेश्चंस आए हुए थे, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स I hope आप सभी लोगों को क्लास अच्छा लगा होगा, ठीक है। अच्छा लगा हो तो एक बार लाइक कर दीजिए सेशन को, ठीक है, और अपने सभी दोस्तों को भी शेयर करते रहिए। साथ ही में सभी लोग सब्सक्राइब भी कर लीजिए चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों के पास सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड्स आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।